नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. मैं Bhopal में Shivalaya Hospital में कार्यरत हूं, पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में। बच्चों में एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है कि वो, मतलब ये ऐसा मैं अपने अनुभव से कह रहा हूं कि कभी-कभी वो लोग कुछ ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जो नहीं खाने योग्य हैं, जिनको हम लोग फॉरेन बॉडी इंजेशन बोलते हैं कि, और ये कॉल्स मेरे पास हर महीने पाँच सात तो आ ही जाते हैं। तो मतलब ये वो चीज़ें जो नहीं खाना चाहिए, जिसमें मैं पहले तो ये बताऊंगा कि मोस्ट कॉमनली बच्चे क्या खा लेते हैं। मोस्ट कॉमनली सिक्के जो होते हैं, घरों में पैसे होते हैं, तो बच्चे जाने अनजाने सिक्के उनको मिलते हैं खुशी से, तो कभी-कभी वो खा भी जाते हैं। सबसे ज़्यादा कॉमन कॉल्स आते हैं सिक्के निकालने के लिए, क्योंकि ज़्यादातर छोटे बच्चे ये करते हैं। देखिए, मोस्ट कॉमनली पहले यहाँ से शुरू कर लेता हूँ कि कौन सी उम्र के बच्चे ऐसा करते हैं। तो पाँच महीने से लेके पाँच साल के बच्चे, जिनके भी घर में बच्चे हैं वो थोड़ा विशेष ध्यान रखें इन चीज़ों का, क्योंकि ये बच्चे सबसे ज़्यादा क्यूरियस होते हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं, उनका ब्रेन डेवलप हो रहा होता है, तो इनकी आदत होती है हर चीज़ को मुंह में लेने की, और कभी-कभी ये फिर उसको गुटक भी जाते हैं। तो जब तक बच्चा माँ की गोद में है पहले दिन से लेके चार पाँच महीने तक, तब तक तो वो सुरक्षित है। जब बच्चा माँ की गोद से बाहर निकलता है, पांचवें छठवें महीने से चलना शुरू करता है, उसकी क्यूरियोसिटी बढ़ती है, तो वह हर चीज़ मुंह में लेने की कोशिश करता है। तो आसपास उसके ध्यान रखना चाहिए कि छोटी चीज़ें ना हो, वो ऐसी चीज़ें हों जो मुंह में ले भी तो गुटक ना सके। थोड़ा सा ये कुछ चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। तो जनरली पाँच महीने से लेके पाँच साल तक के बच्चे सबसे ज़्यादा फॉरेन बॉडी इंजेशन करते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जो उन्हें नहीं खाना चाहिए। उसके बाद भी बच्चे आते हैं, जनरली दस बारह साल तक के बच्चे भी गलती से फिर इस तरह की चीज़ें उनसे हो जाती हैं और फिर ये इमरजेंसी बनती है और उनको तुरंत अस्पताल भी आना पड़ता है। मोस्ट कॉमनली बच्चे सिक्के गुटकते हैं। जो सिक्के हैं वो ज़्यादातर जो है यहाँ छाती में जाके फूड पाइप में फंस जाते हैं। उनसे दर्द भी होता है, तकलीफ भी होती है। कई बार वो अटक जाए तो बच्चा थूक भी नहीं गुटक पाता, फिर इमरजेंसी में उसे अस्पताल आना होता है और उसे हम फिर निकालते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम जो दूसरी चीज़ें हैं सिक्के के अलावा घरों में जो बहुत आसानी से अवेलेबल है वो जनरली रहती हैं, मतलब ऐसा समझ लें कि सिक्के के बाद क्लिप्स, जो ज्वेलरी की चीज़ें हैं, झुमके, अंगूठी, फिर कुछ आ, सामान जैसे कीलें, फिर सेफ्टी पिन्स, ये सब डेंजरस हैं थोड़े से, क्योंकि ये पेनिट्रेटिंग टाइप हो जाते हैं, चुभ सकते हैं, अंदर छेद कर सकते हैं। इसके अलावा जो बहुत अनयूजुअल सी भी कुछ चीज़ें रहती हैं जिनको मैंने निकाला, जैसे ढक्कन होते हैं बोतलों के, इसके अलावा कुछ छोटे-छोटे खिलौने हैं और इवन बच्चों ने नेफ्थलीन बॉल तक खाई हुई जो घरों में रखी रहती हैं, टेस्ट करने के चक्कर में गलती से खा जाते हैं। इसके अलावा जो है कुछ अनयूजुअल में मैंने इवन एक बच्चे के पेट से तो पायल तक निकाली है जो उसके पैरों में बंधी होती है। वो कैसे खुली क्या है वो एक अलग चीज़ है। कहने का मतलब है कि जो भी छोटी चीज़ें मुंह में रखी जाए और गुटक सकते हैं, उन सब चीज़ों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। इसमें एक चीज़ और मैं ऐड करूंगा जो सबसे खतरनाक है, वो है बटन बैटरी, जो घड़ियों में और खिलौनों में डालने के लिए जो गोल गोल बटन बैटरीज होती हैं, छोटी छोटी चपटी सी, ये सबसे डेंजरस फॉरेन बॉडी है जो घर में बच्चे खा के आते हैं मेरे पास, क्योंकि इसके अंदर एसिड भरा होता है और ये रिजेक्टेड होती हैं जनरली। इसलिए पेरेंट्स से मैं इस वीडियो के माध्यम से रिक्वेस्ट भी करूंगा ये चीज़ें तुरंत डिस्कार्ड करें, फेंक दिया करें बाहर सही तरीके से, क्योंकि ये अगर बच्चे के हाथ में आती है, उसने गुटखा और अंदर अगर एसिड वो खुल गया, जो कि होता है मोस्ट ऑफ the में स्टक हो जाता है। प्रॉब्लम ये होती है कि बच्चे खा लेते हैं, बताते नहीं है जब तक उनको प्रॉब्लम ना हो। कई बार अननोटिस जाती हैं, कुछ अलर्ट पेरेंट्स जो है तुरंत पकड़ लेते हैं कि यहाँ कुछ था और ये गायब है, इसने मुंह में रखा था और गया कहाँ, तो कई बार ये पकड़ लेते हैं। लेकिन बटन बैटरीज अगर डिस्कार्डेड और उसने मुंह में ले ली और नहीं बताया, अगर एक दो दिन वो फंसा रहा तो उसमें से एसिड लीक करेगा और फिर वो चेस्ट में जहां पे भी एसिड है आप समझ लें कि आप बड़ी प्रॉब्लम में फंसने वाले हैं। तो मोस्ट डेंजरस चीज़ है बटन बैटरीज और ये बहुत कॉमनली घरों में है। और मान के चलें कि महीने में एक ना एक कॉल ऐसा आता है जिसमें वो बोलते हैं कि सिक्का खा लिया, एक्सरे करवाते हैं, देखते हैं कि गोल सा दिख रहा है कि सिक्का है ये, लेकिन जब हम अंदर निकालते हैं तो सिक्का नहीं होता, बटन बैटरी होती है। चूंकि उसमें एसिड है वो जला सकता है, इसलिए बहुत डेंजरस है वो। अब बच्चे ऐसा क्यों करते हैं, क्या खाते हैं, ये तो बात हो गई। अब खा लिया तो करना क्या है? देखिए तो सबसे सिंपल है, फॉरेन बॉडीज अगर अटकेंगी, थोड़ा सा यहाँ इन इनसाइट देता हूं कि जो पूरा ट्रैक है हमारा मुंह से, जो पूरा food pipe, stomach, small intestine, large intestine, ये धीरे धीरे नैरो होकर बढ़ता चला जाता है। तो अगर कोई चीज़ यहाँ से गई है तो अगर वो स्मॉल इंटेस्टाइन के आगे निकल गई तो मान के चले कि वो नेचुरली निकल सकती है। हालांकि कहीं भी फंस भी सकती है अगर अंदर कुछ तकलीफ है, बीमारी है, या वो पेनिट्रेटिंग टाइप है, कील है, जिस तरह की चीज़ें, तो कहीं भी चुभ सकती हैं। अदरवाइज यहीं पे चीज़ें रुक जाती हैं क्योंकि नैरोइंग पार्ट यहाँ पे है। अगर यहाँ से उसने गुटका है, जब ये ओपन होता है स्फिंक्टर, तो फूड पाइप में ज़्यादातर फंसता है, क्योंकि यहाँ हार्ट का एक इंप्रेशन बाहर से आता है, ट्रैकिया जो सांस की नली उसका इंप्रेशन आता है, नीचे जाके जो हमारा जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर कहलाता है वहां तक जाते जाते चीज़ें अटक जाती है। तो फूड पाइप में सबसे ज़्यादा चीज़ें अटकती हैं। अगर यहाँ से निकल के स्टमक में चला गया, पेट की थैली जो है, तो फिर मान के चलें कि वो स्टमक में घूमेगा और उसके बाद जो स्टमक की जो ओपनिंग है उसके अंदर रहने के कारण स्टमक में चीज़ें अटक जाती हैं। यहाँ पे रुकना भी डेंजरस है क्योंकि स्टमक में हमेशा एसिड बनता रहता है और फिर कुछ कॉम्प्लिकेशन मेटल के साथ चीज़ें हो सकती हैं।
यहाँ से अगर आगे चली गई है चीज़, मतलब स्टमक के आगे स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी लंबी होती है, छोटे बच्चों में तीन से चार मीटर तक की हो सकती है। हालांकि यहाँ से ट्रैवलिंग इजी होती है अगर बच्चे को पेट में कोई बीमारी नहीं है, कोई रुकावट, स्ट्रिक्चर, कोई बीमारी नहीं है, और यहाँ तक इसको फिर आगे जाता भी नहीं। जनरली हम छोटी इंटेस्टाइन के पहले हिस्से से भी यानी डुओडेनम से भी निकाल सकते हैं, फर्स्ट पार्ट ऑफ जेजुनम तक भी जा सकते हैं स्कोप से, नेचुरल जो नॉर्मल जो मैंने लास्ट वीडियो में दिखाया आपको। तो यहाँ तक की चीज़ें फॉरेन बॉडी आराम से मैं निकाल सकता हूँ। तो फॉर्मूला ये है कि कोई चीज़ अगर अंदर जाती है तो उसे बाहर निकाला भी जा सकता है, पर वो स्कोप की रीच में होना चाहिए। यानी एंडोस्कोप जो है हमारा एक मीटर तक लंबा होता है, तो जनरली वो स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट तक चीज़ें आसानी से निकाली जा सकती है। और यहीं पे सबसे ज़्यादा नैरोइंग होती है, पहले ईसोफेगस के फर्स्ट पार्ट में, फिर जंक्शन पे, फिर स्टमक और इंटेस्टाइन के जंक्शन पे, उसके बाद फिर जाके आप समझ लें कि स्मॉल इंटेस्टाइन जो है जहाँ खुलती है लार्ज इंटेस्टाइन में, वहाँ पे वाल्व होता है, चीज़ें वहाँ भी अटक सकती हैं। लार्ज इंटेस्टाइन में जनरली चीज़ें नहीं रुकती क्योंकि जैसा कि नाम है लार्ज इंटेस्टाइन, वो काफ़ी बड़ी होती है। बट उसके बाद पूरी ट्रैवलिंग के बाद जो है वो ऐसा समझ लें कि रेक्टम जो आखिरी हिस्सा जहाँ से चीज़ें बाहर आती हैं फीकल, वहाँ पे आके ज़रूर अटक सकती हैं। तो आपको समझना है कि अगर चीज़ें अटक गई हैं तो उन्हें निकालना ही है, पर अगर पहुंचने में देर हो गई है और चीज़ें आगे बढ़ गई हैं और अगर स्मॉल इंटेस्टाइन तक आ गई हैं तो फिर वो चांसेस उनके निकलने के बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, अनटिल अनलेस कि वो बटन बैटरी ना हो, अनटिल अनलेस कि वो पेनिट्रेटिंग चीज़ें ना हो। स्मूथ चीज़ें जैसे सिक्के हैं, कुछ सिंपल चीज़ें, वो आराम से पास आउट भी हो जाते हैं। तो जिम्मेदार पेरेंट्स को अगर जल्दी पता चलता है तो उन्हें जल्दी जाके कायदे से तो चीज़ें निकलवा लेनी चाहिए, क्योंकि आगे जाके क्या होगा बड़ा मुश्किल है प्रेडिक्ट करना। लेकिन अगर वो आगे चली गई है तो फिर डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन में उनको रहना चाहिए। डॉक्टर अगर चीज़ें मतलब बेसिकली डिपेंड करता है उसने क्या खाया, वो कितना डैमेज कर सकता है। अगर सिंपल सी जैसे कई बार बच्चे वो जो कंचे बोलते हैं, ग्लास बॉल्स बोलते हैं खेलने वाले, अगर वो खा लेते हैं वो स्मूथली निकल जाते हैं, अगर वो आगे बढ़ गए तो निकल ही जाएंगे। नहीं तो रेक्टम में अगर जाके फंसते हैं लास्ट हिस्से में लार्ज इंटेस्टाइन के, तो नीचे से कोलोनोस्कोपी करके भी उसे निकाला जा सकता है। ऐसी स्थिति भी कभी-कभी बनती है। तो फॉरेन बॉडी जो है बहुत कॉमन है बच्चों में, ध्यान देना चाहिए, खासतौर से जिनके घरों में बच्चे पाँच महीने से पाँच साल तक के हैं। कुछ चीज़ें हैं उनको घर में नहीं रखना चाहिए, जैसे मैंने बताया बटन बैटरी, तो बच्चे सुरक्षित हैं। अगर बच्चे ने खा लिया और आपको पता चल गया है और वो चीज़ कहीं अटक गई है, जो most of the time food pipe stomach में अटकती है, तो उसे तुरंत जाके एंडोस्कोपी से निकलवा लेना चाहिए। बहुत आसान है। अगर कोई चीज़ अंदर गई है तो वो बाहर आएगी भी। It depends upon the expertise, until unless कि वो उसने कॉम्प्लिकेशन क्रिएट ना कर दिया हो। और उसके बाद जो है अगर वो चीज़ आगे बढ़ गई है तो डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन में वॉचफुल रहें। 80% चीज़ें तो निकल जाती हैं, 5 से 10% चीज़ें नीचे जाके फंस सकती हैं, तो उनको कोलोनोस्कोपी से निकाल दिया जाता है। Most of the time safely ये सारे काम हो जाते हैं। सर्जरी की आवश्यकता बहुत कम पड़ती है। मुझे लगता है मेरे अनुभव में सर्जरी की आवश्यकता नहीं पड़ी, या तो वो पहले ही हो जाती हैं या मेरे पास आते हैं तो नहीं ज़रूरत पड़ती है। बटन बैटरी अगर खुल गई है तो आवश्यकता पड़ सकती है। पेनिट्रेटिंग चीज़ है, अगर वो अंदर जाके उसने पंक्चर ही कर दिया है तो ज़रूरत पड़ सकती है। इसके अलावा फॉरेन बॉडीज़ में ज़रूरत नहीं पड़ती। आई होप ये वीडियो आपको कुछ एटलीस्ट पेरेंट्स को कुछ उनके डर को ख़त्म करेगा और थोड़ा सा और रिस्पॉन्सिबल चीज़ों को घर में अरेंज करने के लिए थोड़ा सा आपको प्रोवोक करेगा। होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। फिर भी कुछ और जानकारी सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। नमस्कार।